नमस्ते दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपनों का और आज मैं आ गई हूँ आजमगड देखिए यह राजकिय लंकृत उद्दान है कोटवा आजमगड महीं पर मैं आई हूँ और देखिए आज बहुत सारा पधा खरीदूंगी मैं इस नर्शरी से और आप लोग को भी इस नर्शरी का टूर कराऊंगी और बहुत ही अच्छा इसमें इतने पौध हैं कि आप देखते ही रह जाएंगे यह देखिए यह में गेट है नर्शरी का और चलिए हम लोग प्रवेश कर रहे हैं नर्शरी में तो यहाँ पर देखिए यह देखिए यह सरकारी नर्शरी है दोस्तो और यहाँ बहुत सारे पाथे आपको देखने के लिए मिलेंगे और बहुत ही कम प्राइज होता है यहाँ का क्योंकि ये सरकारी नर्शरी है प्राइबेट नहीं है और यहां पर मैं आज पहुच आई कैसे कैसे और मैं अक्सर नहीं आबाती हूँ क्योंकि मेरा घर तो गाउं में है लाल गंज और ये याजमगर है सीटी में तो आज किसी तरह आ गई तो यहां से कुछ पोधे मैं दूंगी और साथ में आपनों को एक छोटा सा टूर करा देती हूँ बहुत दूर में खैला हुआ है ये नर्शरी और यदि आप यहां रहते हूं आसपास तो आप यहां से पोधे पाई करें लिए जा सकने हैं और अब ही मैं तो अंदर आई हूँ तो एक सोची की नजर ठा दूँ इस नर्शरी का फिर मैं पोधे लूंगी कुछ तो मैं बताऊंगी कि मुझे यहां पोधे कैसी और कौन-कौन से पौधे हैं वैसे सभी प्रकार की पौधे यहां मिलते हैं क्योंकि मेरा मैं अक्सर साल में एक बार तो आही जाती हूं इस नर्शरी में किसी भी तरह से टाइम निकाल करके और यहां से कुछ पौधे ले जाती हूं क्योंकि प्राइबेट नर्शरी में तो सारे पौधे मिल जाते हैं बट बहुत ही महेंगे दाम में मिलते हैं लेकिन सरकारी में बहुत ही कम कीमत में मिल जाया आपको सारा पौधा और मेरा तो यही मानना है कि यदि आप पौधा खरीद करके लगा रहे हैं तो आप सरकारी नर बहुत ही अच्छी तरीके से देते हैं पौधों को तो वैसे भी पौधों का केयर करना और उनको लगाना बहुत ही महनत वाला काम होता है गार्डिनिंग करना तो मैं आपको यही सजेशन करूंगी कि यदि आपके आसपास कहीं पर भी सरकारी नर्सरी हो तो आप वहीं से ये और पौधे खरीदे तो बहुत ही दूर में है दोस्तों ये नर्सरी और यहां पर देखे एक रंग बिरेंगे फूल और पौधे फलदार बीच मतलब हर तरह के पौधे आपको मिल जाएंगे आप जो भी चाहेंगे और यदि मालीजी आप यहां आसपास रहते हो तो आप ब बेर सारे पौधे खरीद करके ले जाए और अपने गार्डेन में एट करें तो अभी एक नजर मैं आपको इधर से दिखा दी अभी उधर भी है बहुत दूर में है आप जैसा देख रहे हैं बहुत ही दूर में है कई तरह के गेंडे का फूल है और हर प्रकार के फूल है य चली दोस्तों और उधर का एक तूर और भी करा दूंगी मैं तो चले कुछ पौधे देखना है और देखेंगे कुछ लेंगे भी और इसके बाद जाएंगे घर साम तक तो कैसा लगा वीडियो और यह चोटा साथ तूर नरसरी का कमेंट करके जोड़ से बताईएगा अच् क्याओए लाइब लुक्त कर एंगे बचान। तक्रावची इस चाहिएगा साथ जातना है एंडियो और उप्रावचीज लूर से पक्षोटाइएगे लाइगे लाइगे गडियो आपुस्ताएगज करशेगे लाइड़ और शाबप्स्तान है यह खार वाचीज पार बाच